नमस्कार, मैं हूँ Yusuf Ansari और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Desh kI Baat। और आज हम देश की बात करेंगे दिल्ली बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सतीश उपाध्याय जी के साथ। सतीश जी, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत नमस्कार।
सतीश जी, दिल्ली देश का दिल है, राजधानी है और अब दिल्ली एक बार फिर चुनाव में जा रही है एक साल के बाद, तो दिल्ली से क्या उम्मीदें हैं?
निश्चित रूप से दिल्ली से बहुत उम्मीदें हैं और आपने कहा कि दिल्ली देश का दिल है, दिल्ली देश की धड़कन है और इस धड़कन को जिस तरीके से गत पंद्रह वर्षों में कांग्रेस ने उसके साथ जो ट्रीटमेंट किया है और पिछले गत एक वर्ष के अंदर जिस तरीके से एक साल बाद ही दोबारा से दिल्ली चुनाव में जा रही है, तो ये तमाम तरह के सवाल इस पर पैदा करती है कि ऐसी स्थिति पैदा क्यों हुई है और आज दिल्ली के लोग दोबारा से इस मतदान के लिए दिल्ली में जा रहे हैं। तो ये सब एक लंबा एनालिसिस करने की आवश्यकता है और दिल्ली की धड़कन ये चाहती है कि अब ये बार बार की जो गफलतें हैं वो बंद होनी चाहिए और दिल्ली में एक स्थायी सरकार की ज़रूरत है, दिल्ली में एक ज़िम्मेदार सरकार की ज़रूरत है, दिल्ली में एक ठहरने वाली सरकार की ज़रूरत है, दिल्ली में एक जवाबदारी की सरकार की ज़रूरत
दिल्ली में ठहरने वाली सरकार की ज़रूरत है, एक जवाबदारी वाली सरकार की ज़रूरत है। तो इन सब पैरामीटर को ध्यान में रखते हुए क्या आपने मिशन क्या रखा है, टारगेट क्या रखा है जिसको अचीव करना है?
है। निश्चित रूप से दिल्ली का जो मिशन है, दिल्ली का जो टारगेट है, दिल्ली के सवाल, दिल्ली का जो धड़कन है, दिल्ली के बारे में तमाम तरह के वायदे बहुत बार किए गए हैं और दिल्ली का जो एक समुचित विकास होना चाहिए था, जो डेवलपमेंट होना चाहिए था, वो डेवलपमेंट दिल्ली का हुआ नहीं। जब हम बात करते हैं कि गुड गवर्नेंस की बात करते हैं, हम एक सुशासन की बात करते हैं, तो वास्तव में वो सुशासन दिल्ली को मिला नहीं। वायदे उसके संदर्भ में बहुत हुए। आज जब मैं सुशासन कहूँगा, मैं गुड गवर्नेंस कहूँगा, तो फिर मुद्दे आ जाएँगे, मुद्दे आ जाएँगे दिल्ली के आवास की समस्या को लेकर के, मुद्दे आ जाएँगे दिल्ली दिल्ली की बिजली की समस्या को लेकर के, मुद्दे आएँगे दिल्ली की पानी की समस्या को लेकर के, दिल्ली के हेल्थ की समस्या, दिल्ली के एजुकेशन, दिल्ली के रोज़गार, दिल्ली का टूरिज़्म, दिल्ली का आउटलुक, दिल्ली का सोशल ताना बाना, दिल्ली की महिलाओं की सुरक्षा, दिल्ली के बुजुर्गों की सुरक्षा, दिल्ली के झुग्गी झोंपड़ियों की अवस्था, ऐसे तमाम मुद्दे हैं जिन मुद्दों पर दिल्ली आज अपने मुहाने पर खड़ी है। दिल्ली देश की राजधानी है और दिल्ली से लोगों को बहुत आशाएँ हैं। दिल्ली अपने आप में एक रोल मॉडल होना चाहिए पूरे देश के लिए और दुर्भाग्य है कि वो रोल मॉडल दिल्ली देश के लिए नहीं बना। हम अलग-अलग मुद्दों पर बातचीत कर सकते हैं और भारतीय जनता पार्टी का ये मत है कि हम निश्चित रूप से जो होने जा रहा है प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी के नेतृत्व में, फरवरी में जब चुनाव होंगे, जो एक आध दिन में चुनाव जैसा लगता है कि डिक्लेयर होने वाले हैं, चुनाव होंगे, तो निश्चित रूप से एक अपनी जिम्मेवारी को समझते हुए दिल्ली को हम एक शानदार सरकार देंगे और दिल्ली का सुनियोजित प्लान डेवलपमेंट निश्चित रूप से हम करेंगे।
अभी दो राज्यों के चुनाव हुए, वहाँ जो बीजेपी की तरफ से एक टारगेट फिक्स किया गया था, जम्मू कश्मीर में मिशन 44 प्लस और झारखंड में मिशन 60, लेकिन वो मिशन पूरा नहीं हो पाया। तो उसको देखते हुए दिल्ली में क्या एहतियाती कदम ज़्यादा उठाए जाएंगे? दिल्ली में भी बीजेपी की तरफ से कहा जा रहा है कि साहब साठ सीटें हम जीतेंगे।
देखिए, आप जहाँ तक आपने जम्मू कश्मीर की बात कही है, मुझे लगता है कि आज़ादी के बाद पहली बार एक नया इतिहास वहाँ के चुनाव में बना है और जिस भारतीय जनता पार्टी को वहाँ पर बिल्कुल ये समझते थे कि उनकी कोई भूमिका नहीं है, और वहाँ आज़ादी के बाद सबसे ज़्यादा सीटें, 25 सीटें वहाँ पर आई हैं और आज हम वहाँ पर सरकार बनने और बिगड़ने और सरकार बिना भारतीय जनता पार्टी के बनना असंभव सा है। तो मुझे लगता है कि एक बड़ी उपलब्धि और ख़ास करके वैली के अंदर जहाँ पर हम अलगाववाद की बात करते हैं, जहाँ पर हम मुस्लिम मतदाता बहुत ज़्यादा हैं, जहाँ पर भारतीय जनता पार्टी को एक डिफरेंट दृष्टिकोण से देखा है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने वहाँ पर बलिदान किया था जम्मू कश्मीर के लिए, तो निश्चित रूप से हमारे लिए बहुत उपलब्धि की बात है। झारखंड का जहाँ तक सवाल है, हम पूरी मेजोरिटी में वहाँ पर आए हैं और आपने ठीक कहा कि मिशन आप तय करते हैं, लेकिन मिशन जब आप तय करते हैं तो उसमें से कुछ ना कुछ परसेंटेज कमी बेशी रहती है और जो वो जो आपका अनुभव है उस अनुभव को ध्यान में रखकर निश्चित रूप से दिल्ली का जो टारगेट है, दिल्ली उन अनुभवों को हम निश्चित रूप से ध्यान में रखेंगे और दिल्ली में एक मॉडरेट टारगेट के साथ निश्चित रूप से दिल्ली में सरकार हमारी बने, इस मिशन को हम रखेंगे।
पिछले साल जो दिल्ली में मिशन आपका था पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने का, मिशन नहीं हो पाया, छत्तीस का आंकड़ा नहीं आया, बत्तीस पे गाड़ी अटक गई और देखिए दिल्ली ने क्या क्या भुगता। और अगर इस बार फिर ऐसा हुआ तो?
नहीं, अब ये तो प्रोबेबिलिटी का सवाल है, ऐसा होगा तो क्या होगा, ये तो भविष्य के गर्त में क्या छुपा है, इसकी भविष्यवाणी तो मैं नहीं कर सकता। लेकिन मैं इतना जानता हूँ दिल्ली के लोगों का जो मूड है, दिल्ली के लोगों का जो सोच है, जब हम समाज में जाते हैं दिखाई देता है, तो उन्होंने भी अब ये सोच रखा है कि अब अब की बार भाजपा सरकार। कारण है उसका कि उन्होंने पंद्रह साल कांग्रेस का राज देखा और उनचास दिन सो कॉल्ड दिल्ली की बहुत खोखले दावे करने वाली सरकार देखी, जो सत्ता के लालच के कारण और एक सफ़ेद झूठ के कारण और तमाम तरह की, क्योंकि मैं उनको डिस्कस करना नहीं चाहता, किसी दल के बारे में नेगेटिव टिका टिप्पणी करना मैं सोचता हूँ भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष होने के नाते मैं अपना दायित्व तो समझता नहीं। लेकिन ये ज़रूर है कि दिल्ली के लोगों को उन सब की सच्चाई, उनका पंद्रह साल का कुप्रशासन, उनका भ्रष्टाचार, उनकी बैड गवर्नेंस उनके सामने है और उनचास दिन के जो खोखले वायदे हैं पार्लियामेंट के चुनाव में लोग उसको पहले ही रिजेक्ट कर चुके हैं। लोगों ने अपना जनादेश पार्लियामेंट के चुनाव में दिया था और विधानसभा के चुनाव में हम लगभग पार्लियामेंट के चुनाव में अगर उसको हम परिलक्षित करें तो 60 सीटों पर हमको बढ़त हासिल हुई थी। और हमारी कोशिश होगी कि जो पार्लियामेंट का हमारा जो मतदान का प्रतिशत हमको मिला था और जिन सीटों पर हमको विजय प्राप्त हुई थी, उस लक्ष्य को पूरा करने का हम अपनी कोशिश करें।
राजनीति है, मुद्दे अलग हैं, पार्लियामेंट के चुनाव अलग मुद्दों पर होते हैं, विधानसभा के चुनाव अलग मुद्दों पर होते हैं और मुझे सच को कहने में कोई गुरेज नहीं है कि उसमें हम अपना मिशन ज़रूर ये रखेंगे कि हमको वही मतदान जो मिल चुका है, कोई अतिरिक्त बात हम नहीं कह रहे हैं, वो हमें मिले, ये हम मानते हैं ऐसा।
चलिए, आपने बहुत साफगोई के साथ बात की कि साहब हम लक्ष्य रखेंगे और बाकी जनता पर छोड़ते हैं कितना देती है। बहरहाल इसके अलावा कई और मुद्दे हैं जो दिल्ली से जुड़े हुए हैं, देश से जुड़े हुए हैं, उन पर हम आपसे बात करेंगे, लेकिन फिलहाल वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का। तो छोटे से ब्रेक के बाद हम फ़ौरन हाजिर होते हैं और सतीश उपाध्याय जी के साथ Desh kI Baat को, दिल्ली की बात को आगे बढ़ाते हैं। आप कहीं मत जाइएगा, बने रहिएगा हमारे साथ।